और्गन और और कैस्टर और का इस्तिमार तो आप कर चुकी होंगी लेकिन आज हम आपको पिपरमिंट और इसके बारे में कुछ लाबों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में आपको पहले शायदी जानिकारी होगी आईए जानते हैं ऐसे ही कुछ स्वास और ब्यूटी लाबों के बारे में पहला खुजली से रहात अगर आज की तचा में खुजली हो रही है तो ऐसे में पेटोलियम जली की जज़ा आप पिपर्मिंट ओयल का इसेमाल कर सकती हैं आपको पेटोलियम जली से ज़्यादा अच्छे परिणाम पिपर्मिंट ओयल से मिलेंगे इस से तचा की सुजन भी दूर होती हैं दूसरा लंबे बालों के लिए peppermint oil क्या आप लंबे बालों की चाहत रखती हैं अगर हाँ तो आप अपने बालों की लंबाई वड़ाने के लिए peppermint oil का इस्थेमाल कर सकती हैं तीसरा पिपर्मिंट oil में एंटी बैक्टिरियल बुन होते हैं आप आप सित्री में आप पिपर्मिंट oil एक सानिटाइजर या हैंग वश की दराज सेमाल कर सकती हैं एक अभ्यान में पुष्टी की है कि पिपर्मिंट oil में 22 बैक्टिरिया और 11 पतार के फंगस को मानने में सक्षम होते हैं जो हता पिपर्मिंट oil में SPF होता है जिसके लिए इसकामस्तب यह नहीं की आपको संस्क्रींग की ज़रूर नहीं है आप नियमीत रूप से संस्क्रींग की दिश्गा पर पिपर्मिंट के तेल का सेमाल नहीं कर सकती हैं आप अपने बालों में बीड से पहले पिपरमिंट ओईल इसमाल कर सकती हैं इससे सूरत यदिन आपके बालों को नुकसा नहीं पहुँचाती है 5. आपके नाखुनों को गलोसी रखने के लिए पिपरमिंट ओईल में अंटी फंगल गुन होते हैं जो प्रिय हमारे नाखुनों पर एक क्यूटिकल ऊईल की तहां काम करके उनुही सग्च से मुक्त करवाता है इससे हमारे नाखुन त्वस्त रहते हैं छेट्वा, यह मुहासों को कम करता है जी हाँ, बिपरमिन का इस्तेमाल करके आप आसानी से मुहासों से मुख्तव हो सकते हैं इसे तचा में सुजन और आइल प्रड़क्शन कम होता है साथवा, आपके मूद को बदलने में मदद कार बिपरमिन के खुजबों आप के मुद को सरु ताज़ा करने में मदद करती हैं इससे इसलिए क्योंगी बिपरमिन के खुजबों के कई चिकित्चे लाब होते हैं यह हमारे धियान में सुधार और मन को बढ़ावा देने के लिए स्थमाल किया जाता है इसे office बें होने वाला तना बीकर होता है Thank you for watching your video Please like, share and subscribe to our channel Thank you, bye